हेलो फ्रेट्स नेटिंग टेटोरियल में आपका स्वागत है देखे फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारी सी यह फुलकारी वाला डिजाइन लेके आई हूं यह लेडी सोक्स में तो बहुत ही अच्छा लगता है देखे साइड में इसके छोटे-छोटे फ्ला सावर बनाई है देखे इप हो इसक ear यह पैंने के बाद बहुत ही अच्छी लगती है मैं इसको ब्ली और वाईट कलर में बनाया है आप कोई वी कलर में आप इसको बनाएंगे तो यह उतफ्नी ही खिल्के आएग और देखे मेरे सी सिलाइश ने कई है आप को बताने के चाहिए मेरी वीडियो के लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताना कि आपको इस अक्स कैसी लगी तो देखे मैं बताती ही मैंने इसको कैसी बनाया है देखे फ्रेंट्स मैंने इसमें 49 फंदे डाल ले हैं जोड़े से एक फंद आप एक्स्ट्रा डाल लेना आप अपने पैर के अकोर्डिंग इसमें फंदे कम और जादा डाल सकते हैं और इसमें मैंने एक सेंटर में फोट्या फंदे मैं इधर किये है और बीच के फंदे शमें पर एक मार कर लगा दिया जहां पर हमारा यह बड़ा फ्लावर बनेगा अट्स मैं बताते हूकर मैंने इसको कैसे बनाया है ज्यादा तर हम सैकेंड कलर लगाते हैं तो अल्टी साइड से लगाते लेकिन यह कंलर हमारा यह सीधी तरफ से लगेगा को फ्रेंट पहला को मैं इसको फर्स्ट फंदा मैं बनाऊंगी वाइट से जब हम पहला फूल बनाएंगे फ्रेंट्स तो फर्स्ट फंदा हमारा हुआट से होगा और एक फंदा बनेगा और सेकेंड हम ऐसे ही ब्लू का उतार लेंगे, एक बनाएंगे एक उतारेंगे, जहां तक हमारा फ्लावर बनेगा वहां तक हमने इसको ऐसे ही बनाना है, अब यह देखिए, यह हमारे यहां पर पास बारा जोड़े हो गए, एर, तो, तेर, चाथ, पांचे, साथ, नो, दस, ग्यारा, और बारा, इस मार्कर और निकालँगे अब अब देखना इस फंद को हमने एक बार बनाया यह हमारे सेंटर का फंदा है जहां से हमारा फूल स्टार्ट हो रहा है और इसको मैंने एक बार और बनाया यह हमारा दो बार बन गया अब हम यहीं से ब्लू कलर में सलाई डालेंगे और यहां से एक फंदा और बना देंगे यह हमारे पास दो हुबे दूसरे वाले को भी मैं इसमें उतार के इसको भी डबल बना लेंगे यह दो बार बन गया अब तीसरा फंदा हमने फिर बनाना है तो फिर मैंने ब्लू कलर सला दबल करेंगे, फिर मेने यह पर चौथे बार सलाय डाई रहे हैं, ने करीफन्तो बनाने बनानी जा रहे हैं, ज्रफन्तों सबस्णी नहीं ए चौथे बाले डाले को इसमें डालके और फूर बनाईँगी, प्रहम ने शीलाई डूली और यह हमारा होगया पांचे फंडा पांचाव फंडे को भी इसमें डालके हमने इसको एक पार औरभून देना है फिर हमने यहां पर डूली और हमारा होगया छटाफंडा यह देखिए छटे फंदे को भी हम इसमें डाल के और एक बार और बना लेंगे और यह अब हमारा हो गया यह हो गया हमारे च्छे और यह हमारा हो गया साथ मां फंदा तो इस फ्लावर में फ्रेंड्स हमने साथ फंदे बना के इससे त्यार करने देखिए और इससे आग्ये वाला फिर हम ब्लू लेंगे जैसे इधर हमारा ब्लू हो तो इधर भी हमारा ब्लू आएगा और यह हम एक बना के और एक ऐसे ही इपार लेंगे यह पूरी सलाई को हम ऐसे ही कंप्लेट करेंगे और एक चीजे का ओर धिया लखना नहीं तक जारी में। फरस्ट वाला वह हमारा एंड में भी वह आना चाहिए नहीं तो हमारा डिजाइन खराब हो जाएगा बिल्कुल यहां से हमने एक लिया है तो पीछे भी हमारा एक ही वाइट बनना चाहिए देखियो अब हम आगे हैं रोंग साइड डिजाइन की हमारी सेकिन सलाई है वाइट वाले को हम ऐसे ही बना देंगे दागा अपनी तरफ करेंगे और इसको उतार देंगे फिर दागा पीछे करेंगे और वाइट वाले को बना देंगे दागा अपनी तरफ ब्लू उतार दिया दागा पीछे यह देखिए ध्यान रखना फ्रेंज हमने हर बार दागे को अपनी तरफ ले के आना है तब हमने ब्लू आले को उतार ना है कर तूख एफ लेके और दागा खूकरी तरूँ तरुश पहर की इफ फूल के फंदे हमने बहुत ध्यान से उतारने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और यह साथ, देखे, यह हमारा फूल बनना शुरू हो गया, साथ के बाद फिर हम दागा आपने करप लेते होंगे, और इसको उतार देगे, दागा पीछे कौन बनाएंगे, जैसे हमने पहले कम्प्लीट की है, जैसे हमने इसको पूरा कम्प्लीट करना है, जैसे हमने करना शुर कम्तिशस पू़ करना है, प्लीट कि बनाएंगे, पांगे हमना प्लीट वास्ड़ साय अवेती है टेंरा क भीटे लेखेंगे, और दे लेखें kayणान घखेः एवेट्या। कर लेजाएं की तो सलाई हम में इस ही में देजाइन की कॉंपली और ॥ भाए यह को भौ से तार के जिसन हैं चाईर सलाई में एक में हमाना आपे ऐसे मुझे कर दीस थी आगि ठाह Awak इसको फ्रेंड्स हम कैसे उतारेंगे जो हमारा बेस कलर है अब हम उसको यूज करेंगे अब हम इसमें सारे फंदे ऐसे सीदे सीदे बना देंगे वाइट भी हम बिलू से बनाएंगे और बिलू भी हम बना देंगे यह देखें छुट छुटी फ्लावर हमारे बन के तयार होगे फ्लावर वाले फुर मेरी हम सीधे ही पारेंगे तो थोड़ा सा दागा यहां पे फैंस लूज रखना रूज रखने से हमारा यह फ्लावर बड़ा खिला खिला बनेगा बंदा बंदा ने बनेगा अब हम देखें एक दूसर फुलोर में आपको डालना बताऊंगे अच्छित्स हिए जैसे हमारा पहला फुल बनता है ऐसे ही हमारा तीसरा पाचवा और सात्वा फुल बनेगा और जैसे हमारा सेकेंड वाला फुल बनेगा यह यह वारा की चोथा बनेगा और च्छटा बनेगा है यह मैं आपको साइटिल वाला बताएंगी कि हमने उसको कैसे स्टार्ट करना है पिर मैं इसको कम्प्लीट करके आपको दिखाऊंगे यह देखिए हमें सारी रोग कम्प्लीट कर लिए और फूल हमारा बनके त्यार हो गया अब हमारी यह फोर्ट सलाई है लास्ट सलाई है डिजाइन की और फोर्ट सलाई इसको भी हम फ्रेंड्स उल्टी तरफ से सीधा बनाएंगे सारे फंडों को यह इस जर किसमें Gefवार्श동्त कांड़ में मी यह वर फोर्ट सिधूश्वद shifting present कि真的 पती हुलिए वगया के लिए उनलिए बनाएंगे सालाई है यह विल्या उतस्वार्शों को अब हम सेंटर में आगे यह फ्लावर वाले फंदेडी हमें ऐसे ही सिदे-सिदे बना लेंगे आप इस फ्लावर को इस डिजाइन को बेबी सोक्स भी बना सकते हो इसमें भी आप इसको डाल सकते हो कि देखिए यह हमारी रोपुरी कंप्लेट होने वाली है और यह हमारे डिजाइन भी पूरा हो गया चार सलाई में हमारा यह फूल बनके फ्रेंड्स कंप्लेट हो जाता हैं और हर फ्लावर जिब भी हमारा तियार होगा तीन फंदे हमारे इस साइड बढ़ जाएंगे दोने साइड तीन फंदे हमारे बढ़ते चले जाएंगे प्रेंड्स हमारे चार सलाई कंप्लेट हो गई है और यह हमारा पहला फूल बनके तयार हो गया अब सेकंड फूल में फ्रेंड्स हमने क्या करना है यह द्यान देना आप फर्स्ट फूल में मैंने सिंडल फंदा वाइट से बनाया था और मैं सेकंड वाले फूल में दो फंदे वाइट से बनाऊगे इस चीज़ का ध्यान रखना जब भी हम आप तीसरा फूल शुरू करोगे तब भी आपने एक फंदा लेना पहले और जब आप सेकंड करोगे और फोर्थ और शिक्स करोगे तो यहां पे दो फंदे हमने वाइट के लेने हैं तब हमारा डिजाइन सेट होंगा और दो फंदे इधर आएंगे फ्रैंड तो हमारे दो ही इधर आएंगे कि वीधिक पहले फूल में फ्रेंड हमारे पास 24-24 फन दे थे अब हमारे पास 27-27 फन दे थे दोनों तरफ एक दो तीन चार पाम छे साथ आठ नोग दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा थारा उन्निस बीस इकिस बाइस देश चोविस परचिस चबशिस 27 फन दे मैंने इधर रखे और हमारे 27 फन दे ही इधर है और यह जो बीच का सेंटर का है यह वाला फन्दा आप चाहे तो यह मारकर लगा ले ना लेकिन मैं तो गिन के भी काउंट कर लेक्ति हूँ तो मैंने गिन लिये हैं यह यह देखिए एक बार बनाया ध्यान से देखिए फ्रेंड फिर मैंने इस लाई में डाला दुबारा फ दुबारा बना लेना है फिर हम तीस राफं दा उठाएंगे ऐसे बुण देंगे तीसरे फंदे को भी फिर इसमें डालेके एक बार दबल बनाना पड़ता फ्रेंड यह एक बार फिर मैंने उठाया नब हमारे फंदे हो गई चार फिर मैंने यहां से उठाया यह देखिए यह होगे हमारे पांच फिर एक वार और मैंने यह होगे च्छे च्छेटे वाले को बीच में डाल के इस बार में और बंदू और यह हमारा होगा लास्ट सातुरा फंद्ध होगे होगे हमारा इधर ब्लू है इधर भी हमने ब्लू ही उतारना है ब्लू है झाल झाल और पास हे दो लास्ट्त १ कि इढर 2 वाइट थे तो यहां भ Image इढ़े फ्रेंड्स अब यह उड़्टी साइड से हमारा विजाइन की सेकिंड्न सालाई है न यहां कीसे बनाएंग उह ऌशह वाइट वाले karşı Waidas इसको उतार देंगे, सेन पैटन वो ही है जो हमने पहले यूज किया था इसको हम बना देंगे इसको अना देंगे लड़ आया गला देंगे थाया बना देंगे पोड़ किया देंगे उक भूघ quickly इसको भीया जो हम बनाती किथर अजर देंगे अब हम फूल के पास आगे फैट फूल के फंदे देखना ये बड़े ध्यान से बनाने हैं लूज लूज धी दो उच्वबार शाव इ्यार है वाम टी biomass ज्गेंगा है और दूमम मेर सषय के इंदध लुब रप Danke बहुत एजी डिजाइड नहीं, आप एक बार इसको जुरू ट्राइ करना स्काथ करई लोड़ अटेव जो रचके लोड़ू ओड ररी घ्राइड नहीं, बहुत एक बारे बार इसकतवित लुरू एक बार आपके लोड़ू, वेल रहती हैं लोड़ू लोड़िया सप्टे़ कर सब्सेर कर दोड़ू एक दोटेगी जो एक बार दोबीग आप कर अपक सीधे बना देखें फेंड बहुती इजी है अब ये थर्ड सलाई में इसको ब्ल्यू वाले से बुन के उतारूने लेखें इसमें हम सारे ही फंदे सीधे तरफ है सीधे जरफ से ऐसे सीधे सीधे उतार देए अब देखें फ्रेंड फूल वाले फंदे थोड़े से लूज लूज हाथ करके खिले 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 ऐसे बनाने खिले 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 देखिए अब तो अब मैंने आपको तो यह तो फ्रेंड्स दो फूल मैंने आपको कम्प्लीट बता दिये हैं हैं जैसे पहला फूल बनेंगा ऐसे ही हमारा थीसर पॉच्वा और साथ माइग स्थाइध से 15 फॉलावर न कि अधूल सेट होता चला जाएगा और कर सेट वाले फ्लावर में हमने आग्ये वाले सेकंड फंदे दो फंदे वाइट से बनाने हैं और फिर हमने अपना डिजाइन शुरू करना है ऐसे आप करूगे तो आपका डिजाइन अपने आप गी सैट होता चिला जाएगा और हर फ्लावर में दोनों तरफ हमारे तीन तीन फंदे बढ़ते चले जाएंगे फर्स्ट वाले फूल में हमारे 24-24 फंदे थे सेकंड वाले फूल में हमारे 27-27 फंदे हो गए और तीसरे फूल में हमारे 30-30 फंदे हो जाएंगे यह देखे फ्रेंड यह सलाई भी हमने ऐसे ही सीदी सीदी उतार में है यह हमारे डिजाइन की फॉर्थ सलाई है च्यार सलाई में हमारा डिजाइन बनके कम्प्लीट हो जाता है तो अब मैं फ्रेंड इसमें साथ फूल कम्प्लीट करके आपको दिखाऊंगी कि मैंने उनको कैसे बनाया है यह तो मैंने बता दिया कि उसके उपर कैसे बनाना है वह फिर मैं आपको बताऊंगी यह देखिए यह सी जी सलाई में फूल तक लेके जामड़ी फिर इसको सीधा करके आपको दिखाऊंगी और जब भी फूल बनाना स्टार्ट करो या तो फनेंट साप मारकर लगा लेना या आप फंदे गिन लेना दोनों तरफ हमारे इक्वल होने चाहिए और बीच के सेंटर वाले फंदे के आप फूल बना देना यह देखिए फूल तक मैंने बना दिया है देखिए फ्रेंड्स दो फूल बनके हमारे कम्प्लीट हो गई हैं मैं ऐसे ऐसे करके साथ फूल बनाऊंगी साथ इतना बना के दिखाऊंगी यह मैंने यहां सक दिखा दिया आपको पैला और सेकिंड वाला फूल देखिए मैंने इसमें साथ फूल बना रहे हैं साथ फूल बनाने के बाद मैंने यह आठ सलाई उपर ब्लू कलर से उतारी हैं हम यही पे अपना वाइट कलर छोड़ देंग कि ऊपर मैंने इसको कैसे बनाया है विदेखिए जहां पे हमारा पंजा और उंगली बनेंगे बहुत ही अच्छी शेप आती है फिर में यहां से मैंने एडी की चटाई कर रखी है चार फंदे मैंने एक एक करके उपर तक गटा रखे ताकि हमारी एडी की चटाईए शेप अच्छी तरह आ सके तो मैं यहां तक आपको कम्प्लीट करके दिखाती हूं यह आठ सलाई में और उतारूंगे सी देशी दियां पर कोई फंदानी बढ़ेगा यहां पर जो डिजाइन बनेगा वो मैं आपको बताऊंगी कि मैंने कैसे बनाया है तो आप भी जब तक इतना ब पर उतार ली हैं अब मैं यहां से अपने फंदे एक फंदा इधर से मैं घटा दूँगे ऐसे करके और इन को मैं सिदे सिदे बना दूँगे तो फ्रेंड्स हर तीसरी सलाई में हमने एक फंदा इधर से घटा देना है तो हमारे इससे क्या होगा एड़ी की अच्छी सी शेप बन जाएगी इसमें आगे हमने कोई फंदानी बटाना है इसको हमें से ही सिदा सिदा बनाएंगे इसको हमें उड़ी बनाएंगे थ्दान दूपड़ा न ऊत्स हमें में इसस्ताइजिया इससरी कोई बनाएंगे इससरी कोई दो पलो प्रेंगे इससरी कोई प्रेंगे देखे फ्रेंड्स मैं उपर बना लेते हूं थोड़ा सा यह देखिए यहां से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दसली सलाई पे मैंने यह पांच हंदे गटा रखे हैं इधर से यहां पे हमारा अंगुठा और पंजे की शेप बनेगी दसमी पे मैंने यह पांच फंदे गटाई हैं एक दो तीन चार पांच छे छे लाइन हमारी कंपलीट हो चुकी हैं यह साथमी रो हमारी यह स्टार्ट है तो फ्रेंड्स मैं यह दस बनाके और फिर मैं आपको बताऊंगी इधर से मैंने यह कैसे गटाई हैं और इधर से हर ती यह दस लाइन बना के दस नी पे मैं कैसे गटाऊंगी यह मैं आपको अभी बताती हूं दिखिए दस लाइन मैंने यह इधर की तरह कम्प्लीट कर ली हैं एक दू तेन चार पान छे साथ आठ नो दस नी पे हां हम तो अब मैं यहां से देखिए पांच भंदे कम कर दूँगे एक दो तीन चार और यह पांच देखिए पांच कम करने के बाद इसको उपर से फिर हम ऐसे उन्टा उन्टा बना लेंगे यह देखिए यह जैसे मैंने इसको इधर से चांट रखा है यह से ही मैंने इस पांच घटा दिये और उपर देखिए पड़ने के बाद एक इसको बंद ऐसे किया है जैसे हमने नीचे 5 गटाई थे ऐसे करके हम इसके उपर से उतार देंगे एक तरीका यह बंद करने का और दूसरा तरीका मैं आपको बताती हूं इसको डाल इसको फंदे को सलाई में डाल के और आप ऐसे दो का एक भी कर सकते हूं फिर वापस इसको इसमें डाल के और फिर आप दो का एक करते हूं जैसे भी आप बंद करोगे तो यह हमारे ऐसे खंदे बंद होते चले जाए हैं मैं दोनों तरीके से बंद कर लेकिंग आपको जैसा इजी लगे आप वैसे करना है क्यां पह्यां कोने बंद फ्रेंट्स होते हैं वह वाप पास है . कैसे सिला है कि मैंने इसको बंद कर दिया है और दागा इसको लास्ट में छोड़ दिया सिलाई की काम आएगा यह पका कर के अब देखिए हम इसको कैसे सिल लेंगे यह जो हमारे हैं इसको अइसे क्या जोआना सूलीस मेरा जिल इसको और विलो कर ARU अहां दो को से और मैं आप इसी क्या नोगाВ सब्लाएं का लिए ऐने अभी भूस्ती करना है भी कि शेया क्रीए कर दो का अभूए दो कि अगर आ रॉरेखल engagement इसको मने ऐसे उन्जाने में लिंदाएं झाल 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 देखें, हमारा ये एक साइड का सिल गया है, अब मैं इसी धागे को दूसरी तरफ लेके जाऊंगे, यह ऐसे हमने कौने मिला लेने हैं, देखें, दूसरी तरफ लेके जाऊंगे, एक स्ट्रा दागे होंगे, लास्ट में हम इनको काट देगे, झाल उपर सिलिकुल और मिला लेने, इसको दभूकों नहीं पर पके देखेंगे, अब देखें, ये हमारा इतना पात सिलिवे आ है, अब इस फ counties दूसरी पर जाएं यह इस फिलिवन कहा देखेंगे, यह अब देखेंगे, यह व्यूद्देखेंगे, यह उच्यिक्स पात्रा यह और यह दूसरी लेस्य में इस और ये पिछे के और हमारा बैक साइड हैं इसको हम बिल्कुल ऐसे कलर मिला के ऐसे सेट करेंगे विल्कुल इस पे जो हमारे फूल से फूल मिले इसको हम ऐसे यहां से पकड़ के इसको ऐसे यहां से ऐसे और फिर ऐसे इसको मैं complete सील दोंगे यह आगे का मैं आप उसी दा करके दिखा देती हूं यह हमारे निचे की साइड आएगा कि देखिए यह बिल्कुल दो फूल हमारे बिल्कुल ऐसे पैर में सेंटर में आएंगे तो मैं इसको complete करके आपको सिलाई करके complete करके दिखाते हूं कितनी अच्छी और सुन्दर सोक्स बनी है यह देखिए मैं अभी इसको सील देती हूं फिर मैं आपको complete करके इसको सीदा करके दिखाऊंगी कि फाइंडल बनने के बाद हमारी यह कैसी बनी देखिए फ्रेंट्स मैंने इसको सील के complete कर दिया है देखिए यह हमारी पीछे से एडी की भी बहुत ही अच्छी शेप आई है देखना बिलकुल बनके यह परफेक्ट तयार हुई है देखना चुट-चुटे फ्लावर कितने सुन्दर लग रहे हैं और यह बीच के सेंटर के बड़ी फ्लावर इससे तो इसकी लुक बहुत ही अच्छी लगती है तो फ्रेंट्स आपने आभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करके बताना आपक कोई लेविज सोक्स कैसी लगी बिलते हैं अगली वीडियो में नए डिजाइन के साथ थैंक यू